असलाम लेकुम एन वेलकम दू फाइनेंशल फ्रीडम्स के सी अंडर्ड इंडेक्स अपडेट के सी अंडर्ड इंडेक्स ने 241 पॉइंट्स गेन किये हैं और इंडेक्स क्लोज हुआ है 47,377 के लेवल पे मार्केट में अगर हम पार्टिपेशन की बात करें तो 138.31 मिलियन वॉल्यूम्स का बिζनस हुआ जो के कंपड़िटिव सेशन में हमारे पास मैरी 123.46 मिलियन वॉल्यूम्स का बिζनस था तो हमने देखा कि 10 मिलियन वॉयूम्स का बिζनस INCREASE हुआ है 5 दिनों की हमारी जो देख रहे हैं कि पिछले दो दिनों से तक्रीबन जो है वो वाल्यूम्स आपके इंक्रीज हो रहे हैं सबसे लोएस्ट वाल्यूम 9 अगस्त को आये थे और उसके बाद हमने थोड़ी सी एक्टिविटी जो है वो इंडेक्स में जनरेट होती हुई देखी मार्केट सुबह पॉजिटीव नोट पे ओपन किया और उसके बाद जो है वो मेंली पॉजिटीव टेरिटरी में ही अपरेट करती रही और सिंगल मुवमेंट के लिए भी नेगेटिव टेरिटरी में नहीं गई स्पेसिविक स्टॉक्स के बात करें तो 49 स्टॉक्स की प्राइसी इंक्रीज हुई है 42 की डिक्रीज हुई है और 9 की प्राइसी अंचेंज रही हैं सेक्टर वाइस कंट्रिबूशन में टेक्नोलोजी ने सबस्यादा पॉजिटिव पॉजिट की है 98.51 पॉजिट फॉलॉड बाइब पावर जेनरेशन विट 25.96 पाइंच और फेरिलाइजर विट 24.31 प पे commercial banks की तरफ से सबसे ज़्यादा negative TI 6.62 negative points followed by miscellaneous with 3.99 points and then tobacco sector with 2.85 points. अगर हम company wise performance की बात करें तो TRG पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा positive points add कि 76.80 points followed by hubco with 27.24 points and then agro with 26.32 points. Negative side पे bank alfala ने सबसे ज़्यादा negative points add की है followed by MCB and then EF ERT. डेली चार्ट को अगर हम देखें तो 47 के RSI के साथ अभी भी एक M.A.C.D. की फ्लैट मुवमेंट अवेलेबल है और जो हमने कल बात की थी कि एक बुलिश पिन बार जो है वो जनरेट हुई जो शॉर्ट कवरिंग शो का रही थी उसके बाद पॉसिटिवर्टी एकस्पेक्टिट थी करता है तो फिर हम देखेंगे कि रिजिस्टेंस लेवल 47,650 का और उसके बाद बहुत बड़ा एक मेजर रिजिस्टेंस जो है वो 47,780 की जो है ओपन हो जाएगी अभी इंडेक्स के लिए बहुत ज़्यादा क्रिटिकली इंपॉर्टेंट है कि वो 47,520 से उपर जो हो येट सपोर्ट अवेलेबल है और अगर इंडेक्स इससे नीचे क्लोजिंग देता है तो फिर ये दुबारा 47,045 के लेवल को एक्सपोज कर देगा जहां पर हम देख रहे हैं मल्टीबल टाइम्स जो है इंडेक्स सपोर्ट लेता हुआ में नजर आ रहा है तो कल के सेशन क अगर स्पेसिफिकली बात करें तो हमारे पास चांसे अवेलेबल हैं कि इंडेक्स जो है वो 47,520 की तरफ जाएगा लेकिन उसे क्रॉस करने की सुरत में ही इंडेक्स की जो पॉजिटिविटी है वो प्रिवेल करेगी और हम देखेंगे कि इंडेक्स में मजीद पॉजिट सिच्वेशन में सीडी का बाय सिगनल अभी इंडेक्ट है 49 का RSI है 47 का आपका डेली चार्ट पे तो इसका मतलब यह है कि इंडेक्स को बोथ इंट्रडे और डेली लेवल्स पे कोई अवर बाट की सिच्वेशन अवेलेबल नहीं है कोई अवर हीडिट सिच्वेशन एज अ एक्सपोस करेगा 47,111 के लेवल को और 46,950 के लेवल को 46,950 का जो लेवल है अगर हम इंट्रडे लेवल्स की बात करें तो वहाँ पे जाके इंडेक्स अगें जो है वो अवर सोल्ड हो जाएगा और शॉर्ट कवरिंग जो है जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी यही वज अगर हम बात करें बुल्स की तो जब हम इंडेक्स में पॉजिटिविटी देखते हैं तो 48,000 के करीब जाके 47,900 से 48,000 की तरफ जाके जो है बुल्स अपना जो है वो कंट्रोल जो है वो लूज कर देते हैं और इंडेक्स में पॉजिटिविटी जो है वो मेंटेन नहीं हो स तो सारी सिच्वेशन को अगर हम एक नट शेल में बात करें तो ये बनती है कि इंडेक्स जो है वो रेंज बाउंड एक्टिविटी अपनी कंटीनियू कर सकता है अनलेस अदरवाइज जो आपके पास एक अच्छा रिजिस्टेंस लेवल है 47,780 का इंडेक्स उसे डेली होना स्टार्ट होगी एज अफना हम देख रहे हैं कि 48,000 के लेवल पे हमारे पास इंडेक्स में बायर्स अवेलेबल नहीं हैं वहां पे सिर्फ जो है वो सेलिंग प्रेशर है तो 48,000 से उस पर जाके अगर बाइंग एक्टिविटी जनरेट होना स्टार्ट होगी तो ही जो 45,500 के लेवल की तरफ तकरीबन जो है वो पुश होता हुए इंडेक्स नजर आएगा स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए स्ट्रेटजी अगें जो मैंने मेंशन की हुई है काफी दिनों से जब से रेंज बोंड एक्टिविटी चल रही है वो यही है कि जब भी इंडेक्स 47,000 से नीचे जाके थोड़ा सा उपर जो है वो अपनी पॉजिटिविटी शो करना स्टार्ट करें तो वहाँ पे आप अच्छे स्टॉक्स में जो है वो ग्रेजूल बाइंग कर सकते हैं और अगेन जब इंडेक्स आप देखें कि 47,900 से 48,000 के करीब अगर रिजेक्ट होना है प्रोफिटेबिली अपनी पॉजिशन से एक्जिट हो सकते हैं अगर आपने लोंग पॉजिशन ली हुई है तो रेंज बॉंड एक्टिविटी जो है वो कंटिन्यू रहेगी इस वजह से तोड़ा सा मौतात होके चलिएगा बस यह 1000 पॉइंट्स जो हैं उनको हमने चलता तब तक कोई भी एग्रेसिव मूव जो है वो रेकमेंडेड नहीं है इस वोड़ बी ऑल फर टुड़े सेशन उमीद है तो बेस्ट अफ माइन नौलेज आम ट्राइंग तो हेल्प यू विद यूर ट्रेडिंग इन इन्वेस्टिंग स्ट्राइटजी और अगर आप सबस्क्राइब कर लें ताकि इन्फरमेशन टाइमली मैनर में आपको मिल सके अंटिल नेक्स सेशन अल्ला हाफिस